Hello friends, welcome to Law and GK. At present we are doing the UGC NET Paper 1 from previous years. So friends, in today's video we are going to discuss the UGC NET June 2019 में लॉ सब्जेक्ट में आए हुए Paper 1 के क्वेश्चंस को आज हम डिस्कस करेंगे। Before moving towards the video I recommend कि आप थोड़ा सा सुन लीजिए। देखिए, जो Paper 1 होता है वह कोई भी सब्जेक्ट हो, हर सब्जेक्ट में फर्स्ट 50 क्वेश्चन जो होते हैं that is part of Paper 1, जिसमें कि TEACHING APTITUDE, RESEARCH APTITUDE, फिर आपका रीजनिंग, मैथ्स, डेटा इंटरप्रिटेशन, ये सारे क्वेश्चंस रहते हैं। एंड ऐसा नहीं है कि भाई मान लीजिए कि लॉ का पेपर हो रहा है और उसमें आपके 50 क्वेश्चन जो Paper 1 में आए हुए हैं, तो ज़रूरी नहीं कि वो सेम ही रहे हर एग्ज़ाम पेपर में। हर एग्ज़ाम में जो है वो रैंडमली आते हैं। कुछ ऑनलाइन पेपर होता है उसमें क्या होता है ना कि भाई बहुत सारे क्वेश्चन बना के छोड़ दिए गए, मान लीजिए 1 लाख क्वेश्चन बना के छोड़ दिए गए, वो रैंडमली आपके सिस्टम पर 50 क्वेश्चन शो करेगा और उसमें से फिर आपको जो है वो आंसर करने होते हैं। तो इस तरीके से अगर आप देखें तो अब, अब हर सब्जेक्ट का एक अलग दिन होता है और जो एग्ज़ाम चलते हैं वो मोर देन 10 डेज एग्ज़ाम चलते हैं और मॉर्निंग शिफ्ट फिर इवनिंग शिफ्ट रहती है। तो आप देख लीजिए इस हिसाब से हर तो इस हिसाब से हर अटैम्प्ट में दो पेपर जो है आपके Paper 1 रहते हैं। और एंड आप अगर एक अजम्पशन लगाएं तो अराउंड 20 पेपर्स जो हैं Paper 1 के रहेंगे, उसमें 50 क्वेश्चन होते हैं, तो 20 पेपर्स 50 क्वेश्चन मतलब 1000 क्वेश्चन आपके हो गए फॉर वन NET EXAM. तो उसमें से हम जो है कुछ सब्जेक्ट्स में से जो हमें Paper 1 मिले हैं तो हम उनको जो है डिस्कस कर रहे हैं। क्या पता आपके इस क्वेश्चंस में जो है वो रैंडमली फंस जाएँ और रिपीट क्वेश्चंस भी आने के चांसेस बहुत रहते हैं। रिपीट नहीं तो सिमिलर क्वेश्चन तो आते ही आते हैं। तो आप जो है इन वीडियोस को ज़रा ध्यान से देखिए और जो भी आप पढ़ रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं UGC NET Paper 1 की, तो ये आपके लिए उसमें बड़ा ही हेल्पफुल रहेगा, आपको हेल्प ही करेगा। साल में देखिए NET दो बार ही आता है और ड्यू टू कोविड अभी ईयरली हो रहा था। एंड अभी जो है दिसंबर साइकिल और जून साइकिल के लिए इकट्ठा एग्जाम हो रहा है 2022 में, जो कि जुलाई एंड अगस्त में होना है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि मान लीजिए जुलाई अगस्त में एग्जाम हो गया तो फिर नेक्स्ट जो आएगा दिसंबर के आसपास ही आएगा। तो साल में दो बार हो गया और इतने सारे आपके सब्जेक्ट्स हैं और हर सब्जेक्ट में आपका Paper 1 रहेगा। तो आप उसकी भी जो है शिफ्ट्स रहती हैं, शिफ्ट 1 एंड शिफ्ट 2। तो आप ये प्रिजम्पशन, तो आप ये अज्यूम कर सकते हैं कि भाई Paper 1 में जो है कितने क्वेश्चंस आते होंगे एक बार के NET पेपर में। So if you are new on this channel, I would like to recommend कि आप जो है इस चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, because it will be very beneficial for you in preparation for judiciary and other legal exam and UGC NET exam. देखिए कई बार ऐसा होता है कि जो वर्किंग क्लास है वो भी NET का पेपर देते हैं, या फिर जो स्टूडेंट्स हैं कई बार तैयारी नहीं कर पाते अच्छे से टाइम से, तो उनके लिए प्रीवियस ईयर पेपर करना बहुत ही ज़रूरी है, बिकॉज कहीं ना कहीं जो एप्टीट्यूड के क्वेश्चंस हैं वो भी रिपीट क्वेश्चंस ही होते हैं।
और हो सकता है कि अगर आप 10-15 साल के प्रीवियस ईयर पेपर्स कर ले तो कोई ना कोई क्वेश्चन आपके वहाँ पर फंस जाएँ और हो सकता है कि आपका जो Paper 1 जो है वो क्लियर हो जाए। तो प्रीवियस ईयर पेपर्स आप ज़रूर देखिए। अगर आपकी तैयारी अच्छी है, आप जो है कोचिंग भी ले रहे हैं कहीं से Paper 1 की, that is well and good, but previous year papers को देखना जो है बहुत ही ज़रूरी है, चाहे आप कोचिंग ले रहे हो चाहे ना ले रहे हो। कभी-कभी ऐसा होता है ना कि आपने कोचिंग ली नहीं हो, तैयारी भी ना हो, लेकिन आप प्रीवियस ईयर पेपर करके भी जो है कई कई लोग पूरा पेपर जो है पास कर जाते हैं। And while subscribing don't forget to press the bell icon so that you can get the notification of our upcoming videos. तो चलिए चलते हैं पेपर की ओर। देखिए मैंने भी ये NET से डाउनलोड किया है। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन पेपर की ओर। देखिए क्वेश्चन नंबर 1 क्या कहता है। During research while recording observation, if an observer rates an individual based on the rating given in another aspect of the interaction, this is termed as the halo effect. 3 is the answer. अगर वो इवैल्यूएशन पे कमेंट करता that is evaluative effect, और अगर वो कैटेगरिकली करता तो फिर वो होता कैटेगोरिकल। नेक्स्ट है 2, inclusive education implies ensuring learning outcome या फिर including the disabled in the mainstream या provides compulsory education for children below 14 years या फिर ensuring that no child is left behind in education. तो no child shall be left behind, 4 is the answer. Next 3, the study of why does stressful living results in heart attack can be classified as explanatory research. वो एक्सप्लेन कर रहे हैं ना कि कैसे होता है, क्यों होता है। Next 4, listening is important for a teacher to address the requirement of the learners. 1 is the answer. Next 5, reflective practice implies use of one's metacognition. 2 is the answer. Next 6, mailed questionnaire, observation, interview and collective questionnaire are instances of primary sources. 3 is the answer. फिर question number 7, peer group interaction in a classroom helps in concept understanding. 1 is the answer. Next 8, when the learning outcomes of students are ensured with employment of less resources and effort on the part of a teacher and more initiative for self-learning is evident. Which of the following expression will describe the teacher most appropriately? The teacher is effective. 2 is the answer. Next 9, a hypothesis should be conceptually simple, clear and specific. 3 is the answer. Next 10, the formulation of a research problem can be compared to laying the foundation of a building. 1 is the answer. अब देखिए आ गया ये पैराग्राफ पैसेज। पैसेज में से क्वेश्चन करने हैं 11 टू 15।
तो इस वीडियो को पॉज करके आप इस पैराग्राफ को पढ़ सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 11 है, the slowing down of a business can happen if there is decline in the market share. 1 is the answer. Next 12, the resource requirement of a business need careful handling at which stage? At the third stage. 3 is the answer. Next 13, venturing into related products and services does not mean that a business will ignore the original product, move the founder to more managerial role, delegate more responsibility, if ignore the related product and services. तो होगा ignore the original product. 1 is the answer. Next 14, when will a business create its place in the market? At introduction. 2 is the answer. Next 15, the founder of a business does not move to a more managerial role at which stage? Startup stage. 4 is the answer. Next 16, which of the following signifies non-verbal communication in an essential way? तो कौन सा instruction written on a question paper, तो क्या हो गया ये वर्बल हो गया, ये तो लर्नर अटेंडिंग ये हो गया dress code followed by individual, that is non verbal. So 3 is the answer. Next 17, if red is coded as 6720 then how would green be coded? अब देखिए, अब जो ए बी सी डी लिखी होती है आप उसको लिख लीजिए पहले तो पूरा, ठीक है, 1 2 3 4 करके, ठीक है। अब देखिए रेड को कैसे लिखा हुआ है, आर ई डी, अगर आप देखें तो 18 5 4, ओके, बट इसको लिखा हुआ है डी ई आर, कैसे, 4 5 18 और इसमें प्लस 2 कर दिया है, देख लीजिए 6 7 2 0। तो इसी तरीके से ग्रीन का करना है। अब ग्रीन लिखा हुआ तो फिर क्या करेंगे, एन ई ई आर जी, तो जी कितना है 7, आर हो जाएगा 18, E 5 5, N is 14, तो कितना बन गया 16 7 7 2 0 9, 2 is the answer. Next है 18, no musician are Japanese, all barbers are musicians, no barbers are Japanese. Identify the middle term in the above syllogism. तो मिडिल टर्म कौन सी होगी? Subject is the first premise, predicate is the second, या फिर predicate is the first premise. तो सब्जेक्ट जो है ना दैट इज म्यूजिशियन, तो वो फर्स्ट प्रीमाइस है, प्रेडिकेट इज द सेकंड, तो 1 is the answer. Next 19, which of the following is the characteristic of modern mass media? That is capital intensive. 1 is the answer. Next 20, which of the following is a stage of intrapersonal communication? That is transcendental communication. 4 is the answer. Next 21, a man travel from the village to railway station. ये है मान लो विलेज है, यहाँ से गया रेलवे स्टेशन, At the rate of 20 kilometers per hour, 20 kilometers per hour, walked back at rate of 5. अब फिर वापस आया 5 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से। इफ़ द होल जर्नी, मतलब आना जाना दोनों जो है 5 घंटे लगे। Find distance of the railway station from the village. Now time is equal to distance upon speed. Time कितना दिया हुआ है, 5, 5 आवर्स लगे ना, इज इक्वल टू डिस्टेंस कितना है वो पता करना है हमें, तो D twenty plus D one five ऐसे ही रहेगा, 20, तो four D D plus four D is equal to five. Okay, तो कितना हो गया, five D is equal to hundred. Then इसको डिवाइड कर देंगे तो 20 kilometres, 3 is the answer. Next 22, among the 5 friends Vineet is taller than Monica but not as tall as Ram. Jacob is taller than Dilip but shorter than Monica. ये कैसा लिखा हुआ है, 5 फ्रेंड्स हैं, तो जो विनीत है वो मोनिका से टॉलर है बट राम से टॉलर नहीं है। जो जेकब है वो दिलीप से टॉलर है बट मोनिका से छोटा है, ठीक है ना। Who is the tallest is Ram, 1 is the answer. Next 23, inductive argument proceeds from universal to particular या फिर particular to universal, that is particular to universal, 2 is the answer. Next 24, semantic barrier of communication is implied when the receiver does not understand the meaning of the message. 4 is the answer. That is called semantic barrier, when the receiver failed to understand the message. Next 25, a trader mixes 3 varieties of refined oil costing 140 and 60 liters in the ratio of 2 4 3. अब इसको क्या करेंगे हम, 100 into 2 plus 40 into 4 plus 60 into 3, इसी रेशियो मिक्स किया है ना, तो कितना आ गया, 200 plus 160 plus 180, कितना हो गया 540। And sells the mixture at 66 per litre, what the percentage profit does he make. अब इसको डिवाइड कर देंगे हम किससे, 2 plus 4 plus 3 divide by 9, कितना आ गया 60। तो 66 माइनस 60 कितना परसेंट है इसमें देख लो, 10% है, 2 is the answer. Next 26, if the average of 5 numbers is minus 20 then the sum of 3 numbers is 32, then what is the average of other 2 numbers. तो 5 नंबर की अगर एवरेज माइनस ट्वेंटी है, ठीक है, और 3 की कितनी है 32, और हमें किसकी बतानी है, 2 नंबर की और बतानी है ये, ठीक है। तो एवरेज कैसे रहेगी फिर, मान लीजिए this is x, x plus thirty two is equal to माइनस ट्वेंटी इंटू फाइव, ऐसे ही है ना, एवरेज एवरेज इक्वल हो गए। फिर इसको निकाल लेंगे हम, minus hundred x plus thirty two, तो यहाँ से माइनस यहाँ पर हो जाएगा, तो x is equal to minus one thirty two. अब x आ गया वन थर्टी टू, इसको डिवाइड करो टू से तो minus sixty six, one is the answer. Next twenty seven, consider the example given below. Devdutt is growing fat, he does not eat food during the day, therefore he must be eating food during the night, other things being equal. Identify the logic involved in the example provided above, choosing the correct answer from the options. तो कौन सा इंडियन लॉजिक है इसमें? अर्थपत्ति, one is the answer. Next 28, if 0.75x is equal to 0.02y, then the value of y minus x and y plus x is x upon y कैसे करेंगे? 0.02, 0.75, इसको सॉल्व कर लेंगे तो x आ जाएगा 2 एंड y आ जाएगा 75। अब 75 minus 2, 75 plus 2, 73 upon 77, तो आंसर क्या आ गया? 3, सिंपल। Next 29, consider the argument. Sound is permanent because it is a product like the jar. Identify the fallacy involved. Fallacy of contradiction या फिर wrong assertion, irrelevant reason, trivial reason. This is contradictory reason. One is the answer. Next 30. Assertion communication presupposes a shared symbolic environment, a social relationship, even among non-participants. इसका रीजन है it leads to social interaction which is combination with other factors contribute to a sense of community. Choose the correct option given below. तो क्या जो असर्शन इसका रीजन ठीक है? No, assertion is wrong, R is true. So 4 is the answer. A is false, R is true. अब है डायरेक्शंस, डेटा इंटरप्रिटेशन के क्वेश्चन है 31 to 35। Consider the following table show the production of fertilizers by company in 10,000 tons during the year 2011 to 2018. अब देखिए यहाँ पर ईयर दिए हुए हैं, ये दिए हुए हैं प्रोडक्शन, ठीक है, इंक्रीज डिक्रीज पूछेंगे इसमें। देखिए next 31, what was the percentage decline in the production of fertilizer from 13 to 14। अब 13 में था 70, फिर 55 हो गया। अब इसकी परसेंटेज निकालनी है, 70 माइनस 55 that is 15 upon 70, कितना आ जाएगा 21.4%, 2 इज द आंसर। फिर 32, what was the approximate percentage increase in production of fertilizers in 2018 compare to that in 2011। देखिए 2018 में कितना है, 90 है, और 2011 में कितना था, 35। फिर से इसको कर देंगे कितना आ गया? 55 upon 35, that is 157%. 1 is the answer. फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, in how many of given years was the production of fertilizers more than the average production of the given year? अब देखिए, अब इसका सारे सालों का जो है आप एवरेज निकाल लीजिए, इसका जो टोटल आएगा दैट इज़ 520, और कितने हैं ये 8 है, तो 520 divided by 8 that is 65 is the average. कितने हैं? 1 2 3 4, so 3 is the answer, 4. Next 34, the average production of 2012 and 2013 was exactly equal to the average production of which of the following year? तो 12 में है 50 एंड 13 में है 70, तो कितना हो गया 120। 120 एग्जैक्टली किस कितने में है? 11 में कितना है 35 एंड 2017 में है 85, दैट इज 120, तो equal is 2. Next 35, in which year the percentage increase in production as compare to the previous year was maximum. अब आपको सबकी परसेंटेज निकालनी है, 11 12 13 12 13 13 14 सबकी एवरेज। तो, तो सबसे ज़्यादा परसेंटेज इंक्रीज किस में हुआ है? 2012 में। 1 इज द आंसर. और 36, is defining characteristic of which biome?
Permafrost.
That is tundra. 2 is the answer. Next 37, the report of which of the following education commissions carries the subtitle Education for National Development? That was Kothari Commission. 4 is the answer. Next 38, in audio video compression the term RGB means red, green and blue. 2 is the answer. Next 39, mangrove exist in saline waters. समुद्र के किनारे होते हैं ना मैनग्रोव्स। 4 is the answer. सबसे बड़ा कौन सा है? सुंदरबन। Next 40, which of the following statement best explains the concept of sustainable development? Use of natural resource minimally for our benefit या फिर judiciously so that they are available for future generation. That is sustainable development. 3 is the answer. Next 41, chemical oxygen demands in eutrophic water is high. 2 is the answer. अब मैच करना है। What is first generation? Vacuum tube. Second generation transistor. Third generation integrated circuits. Fourth generation VLSI microprocessor. तो आंसर क्या रहेगा इसका? आंसर रहेगा इसका 2. Next 43, which of the following is not a an web browser? देखिए सेम क्वेश्चन पूछा गया है 2020 में, आप देख सकते हैं वहाँ पर फेसबुक ऑप्शन था, तो यहाँ पर जो है Yahoo is not a web browser. 4 is the answer. Yahoo is a website. Next 44, 1 terabyte TB of memory is equal to 1024 cube 3 times of KB. So 3 is the answer.
Next 45, the expansion of Sankalp is skill acquisition and knowledge awareness of livelihood promotion. 3 is the answer. Next 46, in which year the modern Indian university got established? In 1857. 2 is the answer. कौन कौन सी यूनिवर्सिटीज को एस्टेब्लिश किया गया था, मॉडर्नाइज किया गया था? Calcutta, Madras and Bombay. Okay. Next 47, A N dash is a computer program that spreads by inserting copies of itself into other executable code or documents. That is computer virus. 2 is the answer. Next 48, in which era given below higher education in India got a setback? In Mughal era. Next 49, the target set by Indian government for generating power from wind energy by the year 2022 is 60 gigawatts. 1 is the answer. Next 50, which pollutant is major source of marine pollution? Agriculture runoff, oil spill या फिर industrial waste water या फिर sewage. Sewage is the major source for pollutant in marine pollution. Agriculture runoff is also an option. Oil spills इतने नहीं होते हैं, कई बारी हो जाते हैं बट नॉट दैट मच जितना कि हम जो घरों से या फैक्ट्री से निकालते हैं वेस्ट वो तो sewage is the major source for pollution. तो इसमें जो इंडस्ट्रियल वेस्ट भी आ जाता है, फिर हाउस होल्ड वेस्ट भी आ जाता है, दोनों आ जाते हैं इसमें। 4 would be the answer. So friends, यहाँ पर हमने UGC NET June 2019 लॉ के एग्जाम पेपर में आए हुए Paper 1 को पूरा डिस्कस कर लिया है।
अगर आपको इसमें कोई प्रॉब्लम लगी हो, कोई क्वेरीज हो, कोई सजेशंस हो, तो आप जो है कमेंट सेक्शन में जाकर लिख सकते हैं। एंड जो रीजनिंग के या फिर जो मैथ के क्वेश्चंस हैं, अगर आपको कोई और तरीका पता हो तो आप जो है कमेंट सेक्शन में जाकर ज़रूर बताइए कि आप इस क्वेश्चन को इस तरीके से भी कर सकते हैं। और आप अपनी नॉलेज भी यहाँ पर शेयर कर सकते हैं। आप बता सकते हैं कि भाई ये जो स्टेटमेंट्स है कहाँ से ली गई हैं, कौन सी थ्योरी से हैं, कौन सी प्रिंसिपल है, वो आप लिख सकते हैं। When you share your knowledge you just increasing your knowledge, दूसरों को भी हेल्प होगी और आपको तो डेफिनेटली होगी ही होगी। एंड अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको ज़रूर लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ, उनको बताएं कि यहाँ पर उनको UGC NET के previous year papers Paper 1 जो है ईजिली मिल जाएंगे पूरे डिस्कशन के साथ। एंड बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा। सो फ्रेंड्स, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thanks very much for watching this video.